आज हम बात करेंगे शिवानी कुमारी के ऊपर। वो शिवानी कुमारी जो बिग बॉस में गई हुई है, वो शिवानी कुमारी जो नाम पहचान शोहरत सब कमा रही है, वो शिवानी कुमारी जो तीन बार nominate हुई बिग बॉस से, फिर भी उसे बाहर निकाल कोई नहीं पाया। जनता का सपोर्ट है, जनता का आशीर्वाद है। गांव की रहने वाली, बिता, बिना पिता का रहने वाली, जिन्होंने अपने माँ के जरिए, अपने माँ का सपोर्ट के कारण, माँ तो पहले सपोर्ट नहीं करती थी, लेकिन धीरे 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 माँ का सपोर्ट मिला और माँ का सपोर्ट की वजह से बिग बॉस तक सफ़र तय की। पहले छोटे छोटे कस्बों का वीडियो बनाते थी, क्या खा रही है, कहाँ जा रही है, किस तरह से रह रही है, हर तरह का वीडियो शूट करती थी। आज धीरे धीरे वो बिग बॉस में पहुँच गई है, लेकिन कुछ लोग हैं जो बिग बॉस में नहीं देखना चाहते हैं शिवानी कुमारी को। पहला नाम है एलविश यादव का। वही एलविश यादव जो बिग बॉस सीजन में उन्होंने अपना पहचान बनाया, अपना नाम कमाया और कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी में रहे और कंट्रोवर्सी में रहने के साथ साथ मनीषा कुमारी का साथ अफेयर का मामला हुआ और वहाँ से छुटकारा पाए तो कहीं ना कहीं जहर का मामला आया और सांप का जहर बेचने के नाम से मशहूर हुआ। तो आज जो है कहीं ना कहीं इसका जो नाम और ठप्पा लगा हुआ है, सांप का जहर बेचने वाला, नोएडा पुलिस ने उसे उठाई थी और कहीं ना कहीं उसका छानबीन किया। छानबीन करने के बाद क्या सॉर्ट आउट आया और कहीं ना कहीं एलविश का हाथ नहीं मिला इसमें इसमें जाते थे और कहीं ना कहीं वो पार्टियों में जाते थे। लेकिन जब ये बिग बॉस में थे तो बिग बॉस में इनका हर गांव वाला, हर शहर वाला, हर बच्चियां, हर गरीब बच्चियां, हर बड़े बच्चियां इसका सपोर्ट किया था। लेकिन क्या कारण हो गया कि एलविश यादव ने मनीषा कुमारी को गवार बोला? क्या कारण हो गया कि मनीषा कुमारी को तीन बार nominate होने के बावजूद भी पूरा सपोर्ट कर रहे हैं बिहार की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता, झारखंड की जनता और कहीं ना कहीं हिमा-, हिमाचल प्रदेश की जनता। तो ये कहीं ना कहीं ये दिख रहा है पूरा भारत के लोग शिवानी कुमारी को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन ये एलविश यादव गवार कहने वाले कौन थे? एलविश यादव के साथ साथ बहुत सारे यूट्यूबर थे जो मनीष, मनीषा का नाम से प्रचलित उस गलत वीडियो को बहुत पसंद करते थे। लेकिन ये साफ सुथरा मनीषा जो है उसको वीडियो को लोग सब पसंद करते थे। वो भी गवार भाषा बोलती थी, वो भी, अ, अपने भाषा बोलती थी, क्योंकि डर्टी पर्सन थी, इसलिए लोग सब लोग पसंद करते रहे। लेकिन शिवानी कुमारी के ऊपर देखो, बिग बॉस में इतने बड़ी ओटीटी में गए के बाद भी अपना पहनावा में चेंज नहीं की। देखिए, पहनावा में चेंज नहीं की, बोलने का तम, तमीज को बोला जाता है कि ये बोलने का तरीका, तौर तरीका अपना चेंज नहीं की। लोग पूरा भारत के लोग पसंद कर रहे हैं उससे।
लेकिन ये बेतमीज लोग जो दो चार यूट्यूबर बैठे हुए हैं हमारे देश में, उन लोग को तमीज होना चाहिए कि गांव की बेटी, छोटी सी गांव की बेटी, कानपुर के रहने वाली, इटावा की रहने वाली, आज जब बिग बॉस की सफ़र तय किया तो उन्हें सपोर्ट करना चाहिए, ना कि उन्हें सपोर्ट नहीं करना चाहिए। ऐसे लड़कियों को सपोर्ट करना चाहिए। आने वाला समय, आने वाला कल, आने वाला टाइम बताएगा कि शिवानी कुमारी बिग बॉस ott3 से विनर बन के निकलती है या पहले निकलती है, क्योंकि तीन बार होने के बावजूद भी शिवानी कुमारी डटी हुई है बिग बॉस में। सबसे बड़ी बात है, आज तक के इतिहास में कभी नहीं हुआ है। आज तक के इतिहास में कोई भी अगर एक बार nominate हो चुका है, दूसरा बार nominate नहीं होगा, दूसरा बार वो nominate से हटेगा। लेकिन शिवानी कुमारी तीन बार nominate होने के बावजूद भी वो बिग बॉस ott3 में घर में बैठी हुई है और पूरा जनता उसे सपोर्ट कर रहा है। ये जनता का सपोर्ट है, जनता का इतिहास का सपोर्ट है, जनता के गरीबों का सपोर्ट है। और ये जनता जो है, जनता जनार्दन जो है, गरीब का जब सपोर्ट करना चालू कर देते हैं, भारत के इतिहास में कोई वो खाली हाथ आने वाली नहीं है। और मनीष, मनीषा जो थी वो बिनवरन सेकंड बनी थी, और उत्तर प्रदेश की वो भी थी, बिहार की थी, वो बिहार की थी, सेकंड बनी थी। लेकिन वो अपने इमेज अलग तरीका से बोलने का तरीका था। लेकिन ये देहात की बोल है और देहात की भाषाओं को लोगों जब इतना पसंद करते हैं ना, तो thank है लोगों का कि लोग जो है गरीब भाषाओं को, गरीब की भाषाओं को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आने वाला समय, आने वाला कल, आने वाला टाइम बताएगा क्या मनीषा का टक्कर देगी शिवानी कुमारी, क्या मनीषा पीछे हट रही है शिवानी कुमारी के लिए। शिवानी कुमारी एक बहुत बड़ा लेवल की लड़की है और शिवानी कुमारी आज लेवल अपना दिखा दी कि गरीब गांव के लोग अगर यदि चाह ले कि विनर बनाना है शिवानी कुमारी को तो विनर बनेगा। बहुत सारे यूट्यूबर हैं, बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, छुछेरे यूट्यूबर हैं, साले पागल यूट्यूबर हैं। देखिए ना जो शिवानी कुमारी को ट्रोल कर रहे हैं। शिवानी कुमारी बिग बॉस से विनर बन के निकलेगी, शिवानी कुमारी विनर बनेगी चाहे कुछ भी हो जाए। अरमान मलिक देखो, उसकी बीवी को तो बहुत मिर्ची लगता है। अरमान मलिक की बीवी को बहुत मिर्ची लगा क्योंकि बाहर के लोगों ने उल्टा सीधा जो बोला। वो दो शादी किया, अच्छा किया, दूसरी बीवी को अपना बीवी बनाया, अच्छा किया, लेकिन इसकी बीवी को कोई गलत नजर से देख लिया, कोई कुछ बोल दिया तो इसे चलबलाहट लगने लगी, इसे एकदम पूरा, अ, शरीर में वो लगने लगा। ये लोग अगर बिग बॉस का विनर बन गए ना तो जिंदगी में एक चीज याद रखना कि अच्छाई के नाम के लिए कोई विनर नहीं बनेगा। शिवानी कुमारी को ओनली विनर बनना चाहिए और शिवानी कुमारी का सपोर्ट पूरा भारत के लोग करिए और पूरा भारत के लोग जब तक सपोर्ट करिएगा शिवानी कुमारी बिग बॉस में बनी रहेगी। धन्यवाद आप लोगों का शिवानी कुमारी का सपोर्ट करने के लिए। और जब शिवानी कुमारी बिग बॉस से बाहर निकलेगी तो पूरा भंडारे का बंटवारा होगा। तो उसके लिए आप बने रहिए वीडियो में और शिवानी कुमारी का सपोर्ट करिए। कुमारी शिवानी को पूरा भारत का नंबर वन बिग बॉस में बाहर निकालिए, जितवा के निकालिए। और जब जीतेगी ना तो सैल्यूट है, हर एक नौजुवक सोचेगा, हर एक लड़की सोचेगी, हर एक माताएं बहनें सोचेगी कि आने वाला कल, आने वाला समय हमारा कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के जरिए, बहुत बड़ा यूट्यूबर बनने के जरिए मुझे टीवी पे आने का शौक मिलेगा और टीवी से कहीं ना कहीं मूवी पे जाने का शौक मिलेगा। ये चीज़ें लोगों का अंदर से फीलिंग आएगा। और शिवानी कुमारी ने ये तय कर दिया कि अगर हम चाह लिए तो सोशल मीडिया से उठकर मैं बिग बॉस की तरह जा सक-, सकता हूं और जा सकती हूं, तो कहीं ना कहीं आप लोग भी जा सकते हैं। धन्यवाद आप लोगों का मेरा वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।